Sincere greetings and warm welcome to DS English, your own YouTube platform. I am Deepmala Sharma और आज की वीडियो ट्वेल्थ क्लास के स्टूडेंट्स के लिए है। उनकी जो मेन रीडर बुक है फ्लेमिंगो, उसकी fifth poem a Roadside Stand के मल्टीपल चॉइस क्वेश्चंस आज के इस वीडियो में हम लोग डिस्कस करेंगे। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। और इससे पहले यदि आपने मेरी अ Roadside Stand पर जो एक्सप्लेनेटरी वीडियो है उसे नहीं देखा है तो आप उसे जरूर देख लीजिएगा और उसके बाद फिर इस MCQs वाली वीडियो को भी ध्यान से देख लेना। ऑलमोस्ट क्वेश्चंस इसी तरह से आएँगे। देखिए first question, who is the poet of A Roadside Stand? A Roadside Stand poem के पोएट कौन है? ऑफ कोर्स मुझे पता है कि आप जानते हैं, Robert Frost. Who is Robert Frost? Robert Frost वैसे बेसिकली कौन है? He is an American twentieth century poet. वो अमेरिका से बिलोंग करते हैं और ट्वेंटियथ सेंचुरी के पोएट हैं। What is Frost poem deal with? Mostly जो फ्रॉस्ट की पोएम है ये अबाउट द पोएट में मेंशन किया हुआ है आपकी बुक में, एनसीईआरटी वाली बुक में, फ्लेमिंगो में। तो उनकी जो पोएम्स हैं वो किस चीज़ से डील करती हैं, किस बारे में हैं फ्रॉस्ट की पोएम्स? तो देखिए उनकी पोएम्स हैं human tragedies, fears and their solutions, यानी कि मनुष्यों के साथ जो कुछ भी दुर्घटनाएँ हो जाती हैं, उनकी जो डर हैं, चिंताएँ हैं और उनके क्या समाधान हो सकते हैं, इन सब के बारे में है फ्रॉस्ट की poems. What is Frost present poem? Uh, what, what is Frost present in the poem A Roadside Stand? Frost जो है अपनी present poem A Roadside Stand में क्या प्रेजेंट कर रहे हैं? Actually, he is presenting the lives of poor deprived people with understanding and in a sympathetic way. यानी कि वो, uh, फ्रॉस्ट जो है वो पुअर और डिप्राइव्ड पीपल मीन्स गरीब और वंचित लोगों की जो भी जीवन है, ओके, uh, उसे प्रेजेंट कर रहे हैं। उनकी एक समझ है उनके प्रति, राइट, और बहुत ही सिंपैथेटिक वे में, यानी कि बहुत ही दया से भरे हुए वे में वो इस चीज को प्रेजेंट कर रहे हैं। मीन्स एक पैथेटिक सिचुएशन जो है, पैथेटिक जो कंडीशन है गरीब लोगों की, ऐसे लोगों की जिनको जो भी उनके सोशल जस्टिस के हिसाब से जो भी राइट्स हैं, इकोनॉमिक राइट्स हैं, वो नहीं दिए जाते, उनके बारे में फ्रोस्ट इस पोएम के अंदर बता रहे हैं। What does Frost describe in the poem? Frost poem में क्या डिस्क्राइब कर रहे हैं? देखिए, the feelings of the owners of a roadside shed. Frost इस पोएम में डिस्क्राइब कर रहे हैं फीलिंग्स किसकी? रोड साइड शेड पे, Roadside Stand पे जो भी शॉपकीपर्स खड़े हैं, छोटे छोटे वेंडर्स हो सकते हैं, स्टॉल्स लगा के खड़े हुए हैं, कुछ ऐसे लोग जो कि गाँव से बिलोंग करते हैं basically, and they have come to city to sell their fruits and vegetables. वो शहर में आए हैं अपने फ्रूट्स और वेजिटेबल्स को बेचने के लिए, तो उनकी जो फीलिंग्स हैं, राइट, उनको फ्रॉस्ट ने यहाँ पर प्रेजेंट किया है इस पोएम में। What is a roadside stand in the poem? तो पोएम में Roadside Stand क्या है? देखिए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, है ना। तो Roadside Stand है a shed outside a roadside old house. Okay, तो रोड साइड यानी कि सड़क के साइड में, एज पे, किनारे पे, ठीक है, एक शेड है, राइट, एक स्टैंड है।
वही हमारा Roadside Stand है पोएम में। Why was roadside stand built? Roadside stand क्यों बनाया गया था? To earn money from polished city traffic. तो पोएट यहाँ पे बताते हैं कि वो जो Roadside Stand है वो इसलिए बताया, बनाया गया था ताकि जो सड़क है, सड़क के किनारे पर ये बनाया गया तो सड़क के ऊपर से जो ट्रैफिक पास होता है, बहुत सारे ऐसे व्हीकल्स हैं जो वहाँ से गुजरते हैं जिसके अंदर पॉलिश्ड लोग बैठे हुए हैं। पॉलिश्ड लोगों का क्या मतलब है? They are you know so called cultured and educated and civilized people of the society. पढ़े लिखे हैं, कोई ना कोई काम करते हैं, शालीन से हैं, कुलीन से हैं, वो सब लोग वहाँ से जो जा रहे हैं, ओके, तो उनसे कुछ पैसा कमाने के लिए वो जो Roadside Stand है उसे बनाया गया था। What do the flowers of cities in a roadside stand refer to? तो सिटी के अंदर जो फ्लावर है Roadside Stand में उसका क्या मतलब है? It is the pleasure of cities, pleasures of cities. Okay, city के अंदर जो भी खुशियाँ हैं, राइट, सिटी में यदि हम देखते हैं तो शहरों में आप ये देख सकते हो कि बहुत सारे ऐसे, जैसे मान लीजिए मोस्टली जो लोग हैं वो खुश रहते हैं। इवन आपने ये देखा होगा कि यहाँ पर एम्प्लॉयमेंट की जो अपॉर्चुनिटीज हैं, रोजगार के जो साधन हैं, वो भी अवसर जो हैं वो भी गाँव से अपेक्षाकृत अधिक होते हैं। इसीलिए विलेजेस की जो पॉपुलेशन है they migrate to the cities. So वहाँ पर बहुत ज्यादा प्लेजर्स हैं, जॉयज हैं, लग्जरीज हैं। It is, uh, the poet what it means by you know flowers of cities. What is being sold on roadside stand? Roadside stand पर क्या बेचा जा रहा है? Wild berries, golden squash and some other similar products. Okay, तो वाइल्ड बेरीज का जिक्र आता है पोएम के अंदर, गोल्डन स्क्वैश का जिक्र आता है और इसी तरह के products. What is a childish longing that the poet refers to? ये मैंने आपको अपनी लाइव क्लास में भी बताया है, क्लास में भी बताती हूँ स्टूडेंट्स को कि चाइल्डिश लॉन्गिंग वाला जो क्वेश्चन है काफी इंपॉर्टेंट है। तो क्या है पोएट की childish longing? Hope of getting some financial help from the polished city traffic. तो जो, अ, पोएट है उसकी चाइल्डिश लॉन्गिंग यही है कि वो जो शॉपकीपर है या वो जो ऑनर है Roadside Stand का, उसको कुछ फाइनेंशियल हेल्प मिले पॉलिश्ड सिटी ट्रैफिक से। Why was the childish longing in vain? वो जो, अ, पोएट की जो चाइल्डिश लॉन्गिंग है वो व्यर्थ क्यों चली जाती है? Because their wish of earning money from city folk couldn't be realised और फुलफिल्ड। क्योंकि उनकी जो विश है कि वो सिटी फोक से कोई पैसा, अ, जैसे अर्न करें, तो वो जो है वो पूरी नहीं हो पाती, इस वजह से वो जो उसकी इच्छा है वो व्यर्थ चली जाती है। Which words in the poem show that the poet was feeling hurt over the poor plight of rural folk? ऐसे, अ, पोएम के अंदर कौन से वर्ड्स हैं जिससे ये पता चलता है कि पोएट जो है इस कंडीशन के ऊपर, विलेज पीपल की इस कंडीशन के ऊपर काफी दुखी है। Sometimes I feel I can hardly bear. Yes. The thought of so much childish longing in vain. Of course. I can't help owning my, uh, the great relief it would be to put these people at one stroke out of their pain. Yes, all of these is the right answer here. ये सभी सेंटेंसेस हम देखते हैं पोएम के अंदर, ये सभी सेंटेंसेस इसी बात के लिए रेफर कर रहे हैं कि पोएट जो है वो एक्चुअली हर्ट है, अ, वो काफी उदास है।
Who are the greedy doers? Greedy doers कौन है? The polished city folk. Okay, तो ऐसे लोग जो कि पॉलिश्ड हैं, सो कॉल्ड, जैसे मैंने आपको बताया कल्चर्ड हैं सिटी के, उनको ग्रीडी गुड डूअर्स बोला। Okay, why are the city people called greedy? क्यों उनको ग्रीडी बोला? ग्रीडी का मतलब लालची। Because of their selfish interest, क्योंकि वो सभी स्वार्थी हैं। What is a special quality of the city people और फोक? क्या स्पेशल क्वालिटी है सिटी पीपल की? Know how to get benefits in a calculative manner. उनको पता है कि किस तरह से लोगों का फायदा उठाया जा सकता है। Who are beasts of prey in the poem? कौन है beasts of prey in the poem? Beasts of prey वैसे तो मैंने आपको बताया है कि शिकार करने वाले जानवर मीन्स जो शिकार करके अपना पेट भरते हैं, तो यहाँ पर किसके लिए आया है ये? ये the city folk के लिए आया है, शहर के लोगों के लिए आया है। Why are the city people called beasts of prey? City people को बीस्ट्स ऑफ प्रे क्यों कहा गया? Because of their selfishness and tendency to dupe others for it. क्योंकि उनके अंदर ऐसी स्वार्थ परकता है और इस तरह की उनकी टेंडेंसी है, वो इस तरह से बिहेव करते हैं कि वो लोगों को आसानी से धोखा दे सकते हैं। How do city people harm the poor rural folk? Folk जो सिटी पीपल है वो किस तरह से पुअर रूरल फोक को हार्म करते हैं, नुकसान पहुंचाते हैं? By misguiding and depriving them of their sleep. वो उनको गलत तरीके से गाइड करते हैं और उन्हें सोने भी नहीं देते चैन से, शांति से। मीन्स उनसे कहा कुछ जाता है और उनके प्रति किया कुछ भी नहीं जाता। What news in the poem A Roadside Stand is making rounds in the village? क्या न्यूज आई थी इस पोएम के अंदर, विलेज के अंदर? Villages will be given homes near theatre and shopping malls. की विलेजेस को घर के जैसे होम होम्स यानी कि घर मिलेंगे थिएटर के नजदीक और शॉपिंग मॉल्स के नजदीक। जैसे ये न्यूज आई थी, आपको पता ही है कि जहां पर इनका Roadside Stand है उसे वहां से हटा दिया जाएगा और इनकी जगह पे कोई डिपार्टमेंटल स्टोर्स या इस तरह से थिएटर, शॉपिंग मॉल्स वगैरह बना दिए जाएंगे और इनको वहीं पर ही आसपास घर दे दिए जाएंगे एंड उन्हीं मॉल्स और थिएटर्स के अंदर उनको काम दे दिया जाएगा। What promise was the government making to relocate the villagers? क्या प्रॉमिस बनाई थी, क्या क्या प्रॉमिस किया था गवर्नमेंट ने कि वो बनने के बाद जो है विलेजर्स को कहां पर स्टैब्लिश करेगी? Their all needs will be looked after. तो उन्होंने कहा था कि उनकी जितनी भी जरूरतें हैं उनका ध्यान रखा जाएगा। Why didn't the polished traffic stop at the roadside stand? तो पॉलिश ट्रैफिक जो है वो क्यों नहीं रुकता Roadside Stand पर? They didn't like that place. Yes, ये मेंशन किया गया है पोएम के अंदर कि जो सिटी ट्रैफिक है, जो लोग हैं शहर के, उनको वो जो जगह है वो अच्छी नहीं लगती। एंड इनफैक्ट वो तो ये भी कहते हैं कि उन्होंने उनके शहर की जो खूबसूरती है उसको खत्म कर दिया है, डिस्ट्रॉय कर दिया है। Their focus was their interest of earning huge benefits. और उनका जो फोकस है वो ज्यादा बड़ा लाभ कमाने का है, ना कि इन छोटे छोटे लोगों से कुछ खरीदने का। And they were greedy. Yes, they were greedy, वो सब लालची भी थे। तो all of these is the right answer here. What does polished traffic refer to? Polished traffic का मतलब क्या है? Insensitive attitude of city people and their gentle appearance. उन लोगों का जो असंवेदनशील जो एटीट्यूड है, दृष्टिकोण है, किसके प्रति? यस, विलेज पीपल के प्रति। और वो दिखते कैसे हैं? दिखते बड़े जेंटल हैं, लेकिन हैं कैसे अंदर से? स्वार्थी और असंवेदनशील। इनसेंसिटिव का मतलब जो तो किसी और की जो फीलिंग्स है, उसके प्रति जो है वो प्रभावित नहीं होता उनसे, राइट, इमोशनल नहीं होते जो लोग। Who will soothe the rural poor? कौन ऐसे लोग हैं जो रूरल पुअर को सूद कर सकते हैं, मीन शांत कर सकते हैं, उनको खुश कर सकते हैं? City people will soothe out of their wits. किस तरह से उसको सूद करेंगे? वो उनको उनके दिमाग से काम लेना भी बंद करवा देंगे। What is out of their wit mean in the poem? Out of their wit का क्या मतलब है पोएम के अंदर? By fooling and exploiting the poor people to their own benefit. Okay, out of their wit का मतलब ये है कि जो गाँव के लोग हैं उनको वो बेवकूफ बनाएँगे, उनका शोषण करेंगे, राइट, खुद के बेनिफिट के लिए। What is support the flow of cities? जो सिटी के अंदर जो एक प्रवाह है, ओके, शहर जिस तरह से चल रहे हैं तो क्या चीज ऐसी है जो उसे सपोर्ट करती है? That is the flow of money. Okay, धन जो है उसका प्रवाह जो है वो शहरों को सपोर्ट करता है। शहरों में जो फ्लावर है, मीन्स जो लग्जरीज हैं, जो प्लेजर्स हैं, जो जॉयज हैं, उनको सपोर्ट करता है। What is the importance of cash flow for city people? City people के लिए कैश फ्लो की क्या इंपॉर्टेंस है? It runs their life, so it is their life line. तो जो कैश है वो उनकी जीवन को जीने में हेल्प करता है, तो वो उनकी एक तरह से लाइफ लाइन है। Why did a stopping car react? जो स्टॉपिंग कार है वो क्या, कैसे क्यों रिएक्ट करती है? To point out at the wrongly marked N and S directions. तो आपको पता है कि ये मेंशन किया गया है कि उन्होंने जो बोर्ड्स लगाए हुए हैं, Roadside Stand वालों ने जो बोर्ड्स लगाए हुए हैं उनको लिखना नहीं आता, तो उन्होंने एन और एस को भी उल्टा लिखा है। तो ये पॉइंट आउट करते हैं कौन? ये जो स्टॉपिंग कार है ये सब, right. Which word in the poem means fading? ऐसा कौन सा वर्ड है पोएम में जिसका मतलब है फेडिंग? विदरिंग। विदरिंग का मतलब होता है फेडिंग, डल हो जाना। What is the poet's call to the polished traffic passing ahead? Poet जो है वो पॉलिश ट्रैफिक को क्या कॉल करता है? He condemns this indifferent attitude of the city folk and feels the pain of the rural folk. वो बहुत ज्यादा घृणित दृष्टि से देखता है, बहुत ज्यादा बुराई करता है किसकी? जो ये सिटी फोक हैं, जो शहर के लोग हैं, उनका जो उदासीन सा रवैया है इन लोगों के प्रति, और बहुत ज्यादा पेन से भर जाता है, दुख और दर्द से भर जाता है गाँव वाले लोगों के प्रति। Who do selfish cars refer to? Selfish cars का यहाँ पर क्या मतलब है? इसका मतलब है car owners who do not stop on the stand. वो कार ऑनर्स, वो कार चलाने वाले लोग, कारों के मालिक जो कि स्टैंड के ऊपर नहीं रुकते। Why is the word pathetic used for roadside stand? Roadside stand के लिए पैथेटिक वर्ड क्यों यूज हुआ है? पैथेटिक का मतलब करुणामयी, दयामयी, ओके, जिसके प्रति देख के हमें थोड़ी सी दया आ जाए। For poor condition of the owner of the stand, क्योंकि जो स्टैंड का जो ऑनर है, मीन्स Roadside Stand किसने लगाया है? गाँव वाले लोगों ने। गाँव वाले लोग यानी कि गरीब लोग, वंचित लोग, रूरल एंड डिप्राइव्ड पीपल, तो उनकी जो कंडीशन है, कैसी कंडीशन है? पुअर कंडीशन है, तो इस वजह से उनके प्रति दया आ जाती है। तो पैथेटिक वर्ड, बहुत ही जो बुरी हालत है उनकी, उसके लिए पैथेटिक वर्ड यूज किया है।
Who made road side stand and where? किसने बनाया था Roadside Stand और कहाँ पे बनाया था? तो हमें पता ही है कि रूरल पीपल ने बनाया था जो कि पुअर है और विलेज में बनाया था। The poor rural people made in the village. Okay, हाँ जी, ये वैसे विलेज की जगह यहाँ पर सिटी आना चाहिए, राइट? उन्होंने जो है सिटी में बनाया था, राइट? सिटी में एज ऑफ द रोड। और हो सकता है कि जैसे गाँव और शहर जहाँ पर दोनों मिल रहे हैं, राइट, तो हो सकता है थोड़ा बहुत गाँव का भी पोर्शन हो वहाँ पे, थोड़ा बहुत शहर भी मिलता हो, तो इस तरह से वो इलाका भी हो सकता है। Who wanted to feel the money at hand and from whom? तो कौन है ऐसे लोग जो मनी को फील करना चाहते हैं अपने हाथ में और किन से? रूरल फोक चाहते हैं सिटी पीपल से। Who went and waited in the lines? कौन गया और वेट कर रहा है? The rural folk went to hear the sound of stopping cars. कौन वेट कर रहे हैं आपको पता है? रूरल फोक यानी गाँव के लोग। रूरल जो वर्ड है आप ध्यान रखना, गाँव, ओके, गाँव को रेफर करता है, विलेज पीपल को। फोक का मतलब people. What was the news? News क्या थी कि relocation and resettlement of the rural folk will take place. Relocation to make them tension free by the government. तो सरकार ने ये घोषणा की थी कि उनको रिलोकेट किया जाएगा, दोबारा से सेटल किया जाएगा ताकि उनकी जो टेंशन हैं वो दूर हो सकें। Who are the pitiful kin in the poem? Pitiful kin कौन है? The rural, rural poor folk हैं, फार्मर्स हैं, ओके, जिनके ऊपर दया की जा रही है। What would be the state of poor rural folk at the new location? तो क्या कंडीशन होगी इस, इन सब गरीब लोगों की, गाँव के लोगों की नई लोकेशन पे? Tension free as their needs will be looked after. Okay, वो सब टेंशन फ्री रहेंगे क्योंकि उनकी जो जरूरतें हैं उनका ध्यान रखा जाएगा। What does I stand for in the poem? I किसके लिए आया है? Of course for the poet of the poem, Robert Frost. What does the speaker और narrator call the thought of the owner of the stand? तो देखिए स्पीकर जो और जो नरेटर है, जैसे ऑनर ऑफ स्टैंड, वो क्या कहता है, क्या विचार है उसके? चाइल्डिश लॉन्गिंग इन वेन। वो कहता है, पोइट कहता है कि भाई मेरा जो मन जो है वो एक चाइल्डिश लॉन्गिंग से भर जाता है, मीन्स एक बच्चे वाली इच्छा है जो मैं माँगता हूँ, लेकिन क्योंकि वो बच्चे की इच्छा है तो वो कभी भी पूरी नहीं हो पाती। What is the open prayer from near the open window? ये मैंने आपको बताया था इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो क्या ओपन प्रेयर कर रहा है वो shopkeeper? For the sound of coming cars to stop at the road stand to help the owner to earn money from them. तो वो एक साउंड है, ओके, किस चीज की साउंड? वो स्क्वील ऑफ ब्रेक्स की साउंड है, यानी कि जो शॉपकीपर है वो ये चाहता है कि कोई भी एक कार आकर वहाँ पर रुके और पूछे कि वो जो सामान है उसके मोल भाव करे कि ये सब सामान तुमने कैसे दिया। ओके, अब एक क्वेश्चन यहाँ पर मैंने आपके लिए छोड़ा है कि वो जो पोएट की जो चाइल्डिश लॉन्गिंग है वो इन वेन कैसे है। वैसे इसमें आया था आंसर, आप वहाँ से भी हेल्प ले सकते हो। एंड यदि आपको नहीं आया है और आपको खुद आंसर लिखना है इसका, जिसे आप लिख पा रहे हो, तो आप जरूर बताना कि जो पोएट की चाइल्डिश लॉन्गिंग है वो इन वेन क्यों है। उसके पीछे तीन कारण है, मैं आपको हिंट दे देती हूँ वो तीन कारण कौन कौन से हैं, आपने मेंशन करना चाहे आप केवल वर्ड्स वर्ड्स में मेंशन कर देना ओके एंड अगर आपने अब तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसको ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, क्योंकि अब आपके एग्ज़ाम्स बहुत ही नज़दीक हैं और मैं practice papers sample papers channel पर अपलोड करती रहूँगी डिफरेंट डिफरेंट क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करवाती रहूँगी। और इससे पहले भी जो भी आपका सिलेबस है ट्वेल्थ क्लास का, मैंने सारा का सारा ऑलरेडी अपने इस चैनल पर अपलोड कर दिया है। तो सब्सक्राइब आप ज़रूर कर लें मेरे चैनल को और stay tune to DS English for more such educational and informative videos. Thanks a lot for watching. See you soon in the next video. Bye bye.